आज की जो सच्ची घटना मैं आपके सामने लेकर आई हूँ, एक ऐसी सच्ची घटना है जिसमें एक महिला अपनी छोटी बहन के पति से प्यार करती है, अपने पति को छोड़ चुकी थी, जिसका एक बेटा भी था और उस प्यार के चलते वो छोटी बहन जिसका नाम होता है नेहा, वो अपने देवर के साथ मिलकर और उसके एक दोस्त के साथ मिलकर ले लेती है अपनी बड़ी बहन की जान। ये एक ऐसा हत्याकांड मैं आपके सामने लेकर आई हूँ जिसमें रिश्तों को ताक पर रखा गया है, जिसमें रिश्तों की मर्यादा को भूला गया है और हमारे जो भारत देश में रिश्तों की जो परंपरा चली आ रही है उसको बिल्कुल ध्यान में नहीं रखा गया है। ये एक ऐसी सच्ची घटना है जिसको आप सुनेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे और सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि क्या कोई परिवार इतनी छोटी सी बात के लिए ऐसा कर सकता है। वीडियो को अगर आपको पूरा जानना है तो आपको वीडियो के अंत तक बने रहना होगा। राम राम, नमस्कार। मैं महक चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने सच्ची घटना जो कि निकल के आ रही है बिहार के बेगूसराय से। यहाँ पर एक थाना लगता है लोहिया नगर, जहाँ पर एक एरिया है जिसका नाम है आनंदपुर, जहाँ की ये सच्ची घटना है। यहाँ पर एक व्यक्ति जिसका नाम होता है उमा शंकर, उसकी पत्नी और उसके चार बच्चे होते हैं, जिनमें तीन लड़कियां और एक लड़का होता है। जिस परिवार की बड़ी बेटी जिसका नाम होता है नेहा, जब शादी के लायक हो जाती है तो उसका पिता उसकी शादी कर देता है। शादी के बाद वो अपने परिवार में लड़की रहने लगती है, लेकिन किन्हीं बातों के चलते वो कुछ ही समय बाद अपने परिवार को यानी अपने ससुराल को छोड़कर वहाँ पर अपने माता पिता के घर आकर रहने लगती है। उसको एक बेटा भी हो चुका था, फिर भी वो रिश्तों को नहीं समझती है और छोटी मोटी बातों पर ही अपने परिवार से, अपने पति से लड़कर अपने मायके आकर रहने लगती है। जब बेटी मायके आकर रहने लगती है तो पिता इस बात का गम करता है, बहुत ही परेशान रहता है और इसी के चलते एक दिन उनका देहांत हो जाता है। अब उमा शंकर तो परिवार से जा चुके थे, अब परिवार में बचती है उसकी माँ रिंकू देवी, उसकी छोटी बहन नेहा और उससे भी छोटी बहन अर्पिता और उसका छोटा भाई। ये सभी मिलकर अपने घर में बड़े आराम से रहते हैं। अब जब उसको पता लगता है कि उसका पिता उसी की वजह से उसका देहांत हुआ है, उसी की वजह से चिंतित रहता था, तो इसी के चलते जो नेहा है वो परिवार की सारी जिम्मेदारी अपने सर ले लेती है और वो एक वहीं के एक तनिष्क ज्वेलर के यहाँ जॉब करने लगती है और उन पैसों से अपने घर का गुजर बसर नेहा जब सारे परिवार की जिम्मेदारी उठाती है तो अब सारा दिन तो उसको नहीं पता रहता कि उसका समय किस में बीतता है, लेकिन जब वो रात होती है तो वो रात को बहुत परेशान रहती है और उसको अपने पति की याद आती है। लेकिन वो वहां से लड़कर आ चुकी थी, यहाँ उसके पिता का देहांत हो चुका था, तो इसी वजह से वो वापस नहीं जा सकती थी और इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए वो अपना काम करती थी। तभी उसकी छोटी बहन निशा की शादी हो जाती है और उस निशा की शादी होती है एक श्याम नाम के लड़के से।
अब निशा और श्याम अपने परिवार में बहुत ही आराम से और आनंद से रहते हैं। लेकिन जब भी श्याम अपनी पत्नी निशा को लेने के लिए आता था तो नेहा श्याम को कुछ अलग ही निगाहों से देखती थी। वो सोचती थी कि काश ये मेरा पति होता, मतलब एक जो गलत निगाहें होती हैं उन्हीं से उसको देखती थी और बस खुश रहती थी। यही सिलसिला कुछ दिन चलता है तो श्याम भी उसकी बातों को समझ जाता है और उनकी उसकी बात को समझकर उसके साथ अपनी नज़दीकियाँ बढ़ा लेता है। जब दोनों में नज़दीकियाँ बढ़ती हैं, दोनों एक साथ रहते हैं, घूमना यानी जब वो उसको लेने आता तो वहाँ से बाहर से बाहर वो जब लड़की अपने तनिष्क ज्वेलर पे काम करने के लिए जाती थी तो हाफ लीव लेकर वो उस लड़के श्याम के साथ बाहर घूम भी लिया करती थी। धीरे धीरे समय निकलता है तो इस बात का उसकी पत्नी निशा को पता चलता है। जब निशा को पता चलता है तो वो अपनी बड़ी बहन नेहा से बहुत लड़ाई करती है और उसको धमकी देती है कि अगर तुमने मेरे पति श्याम को नहीं छोड़ा तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। ये सिलसिला चलता ही है, लेकिन उसकी बहन नेहा उस बात को आई गई कर देती है और उस पर गौर नहीं देती है। ये सिलसिला आगे बढ़ता रहता है। अब एक दिन ऐसा होता है कि जब वो लड़की नेहा अपने बॉयफ्रेंड श्याम से बात करने के लिए अपना फ़ोन उठाती है तो पता लगता है कि उसके फ़ोन में रिचार्ज ख़त्म हो गया है। तभी वो अपनी छोटी बहन अर्पिता का फ़ोन लेती है और अपने उस बॉयफ्रेंड श्याम से बात करती है, यानी अपनी दूसरे नंबर की छोटी बहन निशा के पति से। बात तो वो कर लेती है, लेकिन जैसे ही उसकी बात ख़त्म होती है तो वो अपनी बहन का मोबाइल चेक करने लगती है। उस मोबाइल को जब देखती है तो उसमें कुछ फ़ोटोज़ उसकी बहन के आपत्तिजनक हालात में मिलते हैं, जो कि श्याम के छोटे भाई के, यानी श्याम का जो छोटा भाई था कुंदन, उसके मिलते हैं। उनको देखते ही नेहा आग बबूला हो जाती है और अब वो उस लड़की से काफ़ी लड़ाई करती है, लेकिन वो लड़की कहती है, जो अर्पिता होती है उसकी सबसे छोटी बहन, की मुझे शादी करनी है और वो भी सिर्फ कुंदन से। फिर इसी बात को ध्यान में रखते वो कुंदन को कॉल करती है और कहती है कि जो तुमने किया सो किया, लेकिन अब तुम्हें मेरी बहन से शादी करनी होगी। कुंदन सामने से साफ मना कर देता है। वो कहता है कि मुझे इससे शादी नहीं करनी, मैंने तो सिर्फ इसके साथ टाइम स्पेंड किया था। इस बात को सुनते ही नेहा को बहुत गुस्सा आता है और वो उसे धमकी देती है कि अगर तुमने मेरी बहन से शादी नहीं की तो मैं तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ूंगी, ये जो फोटोज़ हैं इनको मैं वायरल कर दूंगी। लेकिन उस पर इस बात का कोई असर नहीं होता है और कुंदन अपनी ज़िंदगी में मस्त मौला होकर घूमता रहता है। ये बात नेहा को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है और जब उसको अच्छी नहीं लगती है तो वो दो तीन गुंडे किराया भाड़े पर करती है और उनसे कुंदन की पिटाई भी करवाती है, लेकिन कुंदन फिर भी बात नहीं मानता है। और जब कुंदन को पता लगता है कि मेरी जो पिटाई की गई है वो नेहा की वजह से हुई है, नेहा ने कराई है, तो अब वो नेहा की मर्डर की प्लानिंग कर देता है और इस प्लानिंग में हिस्सा बनाता है नेहा की छोटी बहन निशा को, क्योंकि कुंदन को भी पता था कि जो मेरा बड़ा भाई है श्याम, उसके और नेहा के नाजायज संबंध हैं। इसके चलते मेरी जो भाभी है निशा, यानी कि नेहा की छोटी बहन, वो बहुत ही अपसेट रहती है और वो इसी बात का फ़ायदा उठाती है। यहाँ पर निशा भी राज़ी हो जाती है उसके साथ उस मर्डर में हिस्सा लेने के लिए। साथ ही साथ वो लड़का अपने एक दोस्त जिसका नाम होता है मुकेश, उसको भी शामिल कर लेता है। और अब जो उन्होंने टाइम धरा था उसी टाइम के हिसाब से वो लड़की निशा अपनी बहन नेहा को कॉल करती है और कहती है कि क्या दीदी तुम्हारा काम खत्म हो गया, तुम घर के लिए अपने ऑफिस से कब निकल रही हो? तभी वो कहती है कि बस दस मिनट में मैं निकलने वाली हूँ। इस बात को सुनते ही जो निशा है वो फ़ोन काट देती है और वो उसका जो देवर है कुंदन और साथ ही उसका दोस्त मुकेश सीधा वहाँ पर बाइक पर पहुँचते हैं और रास्ते में वो लड़की नेहा अपनी स्कूटी से जब घर आ रही थी तो दोनों बाइक उसके सामने रोकते हैं और उनमें से एक जना उस पर दो गोलियाँ दाग देता है। वो गोलियाँ उसको लग जाती हैं। गोलियाँ लगने के बाद वो वहीं पर गिर जाती है और वो दोनों वहाँ से फरार हो जाते हैं। फरार होने के बाद घर पर उसका इंतज़ार हो रहा था। उसकी माँ रिंकू देवी अपनी बेटी का इंतज़ार कर रही थी क्योंकि वही घर का भरण पोषण कर रही थी। भाई अभी छोटा था, वो कमाता नहीं था। तभी माँ उसकी रिंकू देवी कहती है कि बेटा दीदी को देख कर आओ वो कहाँ है, क्योंकि उसके ऑफिस में भी कॉल किया गया तो मैनेजर बोलते हैं कि वो तो जो उसका समय होता है शाम के पाँच बजे यहाँ से निकल चुकी है। तो माँ को चिंता होती है, करीबन शाम के आठ बज चुके थे। अब उसका भाई अपनी बाइक लेकर जब अपनी दीदी को ढूँढने के लिए उसी रास्ते पर निकलता है, तभी वो देखता है कि रास्ते में एक स्कूटी पड़ी हुई है। उसके पास पहुंचकर वो फ़ोन की टॉर्च से उसको देखता है तो उसको पता लगता है कि ये मेरी ही दीदी है। तभी वहाँ से अपने गाँव वालों को और अपनी माँ को, परिवार वालों को वो कॉल करता है। सभी वहाँ पर पहुँच जाते हैं। तुरंत उसको हॉस्पिटल ले जाया जाता है, लेकिन हॉस्पिटल में उसको मृत घोषित कर दिया जाता है। डॉक्टर्स वहाँ पर पुलिस को कॉल कर देते हैं। पुलिस मौके पर आती है और सबसे पहले उस लड़की नेहा के सब को अपने अंडर कंट्रोल लेती है और उसका पोस्टमार्टम कराती है। तो पोस्टमार्टम में साफ पता चलता है कि गोली लगने की वजह से इसकी डेथ हुई है। अब पुलिस छानबीन करने में लग जाती है। सबसे पहले तो पुलिस जो जहाँ क्राइम स्पॉट जो था, जहाँ पर उसको गोली लगी, वहाँ पर जाती है, लेकिन वहाँ से उनको कुछ भी आ, हासिल नहीं होता है। अब वो नेहा की कॉल ट्रेसिंग पर लगाते हैं, जो नेहा की फ़ोन डिटेल्स थी उनकी सीडीआर निकलवाते हैं, तो वहाँ से भी उनको कुछ खास पता नहीं लगता है। उनको सिर्फ पता लगता है कि इसकी शाम से बात होती थी, लेकिन शाम तो परिवार का हिस्सा था तो उस पर इतना गौर नहीं किया गया। तभी पुलिस उसके परिवार के जो उसकी छोटी बहन निशा है और उसकी उससे भी छोटी बहन अर्पिता है, उन सभी के फ़ोनों को अपने कंट्रोल में लेती है और जब सभी फ़ोन को बारी-बारी चेक किया जाता है तभी अर्पिता के फ़ोन में वो जो अश्लील फ़ोटोज़ थे वो पुलिस के सामने आ जाते हैं। जैसे ही पुलिस के सामने वो फ़ोटोज़ आते हैं और उसमें जो लड़का नज़र आता है उसके बारे में अर्पिता से पूछताछ की जाती है। अर्पिता ज़्यादा देरी नहीं करती है और अर्पिता सारी बात बता देती है। अर्पिता के कहने पर उसकी बहन जो बीच की बहन थी निशा, उसको भी पकड़ लिया जाता है और निशा भी सारी बात बता देती है। उसकी बात बताने के बाद पुलिस कुंदन के खिलाफ और उसके दोस्त मुकेश के खिलाफ मामला दर्ज करती है। साथ ही साथ निशा के खिलाफ भी मामला दर्ज करती है और इन तीनों के खिलाफ मामला दर्ज करने के बाद निशा तो पकड़ में आ जाती है, लेकिन अभी उसका दोस्त और वो कुंदन फरार हैं। उनके लिए, उन्हें पकड़ने के लिए बार बार दबिशें दी जा रही हैं, उनको ढूंढा जा रहा है, लेकिन अभी वो लोग पर, पकड़ में नहीं आए थे। ये एक ऐसा मामला हमारे सामने आया जिसने एक इंसान की जो एक भूख होती है उसके चलते एक इंसान की जान ले ली। वो लड़की नेहा, वो भी ठीक नहीं थी जिसने अपने पति को छोड़ा और फिर अपनी छोटी बहन के पति पर नज़र डाली उसने गलत नज़र और उसी के चलते उसकी जान चली जाती है। क्या कहना चाहेंगे आप ऐसे परिवार के बारे में जिसने जिस एक परिवार में इतने सारे क्राइम को अंजाम दिया जा रहा था और इन सभी के चलते नेहा की जान चली जाती है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। ऐसी सच्ची घटनाओं को लाने का सिर्फ एक ही उद्देश्य होता है कि ये जो एक छलावा होता है एक दूसरे का, ये प्रेम प्रसंग का, क्योंकि जितने भी मैं वीडियोस लेकर आती हूँ उसमें से 95 परसेंट वीडियोस सारे ऐसी सच्ची घटनाओं पर डिपेंड होते हैं जिसमें लव ट्रायंगल होता है, कोई किसी से प्यार करता है और कोई किसी से प्यार करता है। इस प्यार के चलते किसी ना किसी की जान चली जाती है। हम नहीं चाहते कोई भी ऐसे क्राइम का शिकार हो, इसीलिए हम इन घटनाओं को सभी के सामने लाते हैं। बहुत से लोगों का कहना होता है कि आप ऐसी ही घटनाएँ क्यों लेकर आते हैं। हमें इन घटनाओं को लाने का बस यही उद्देश्य होता है कि आप सब लोग जानें कि हमारे आसपास क्या चल रहा है, क्योंकि जो बड़ा बड़े चैनल्स होते हैं वो ऐसी न्यूज़ों को ज़्यादातर सामने नहीं लाते हैं। बात से अगर सहमत हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। बहुत जल्द फिर आती है ऐसी एक सच्ची घटना के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।